अबिनेत्री बिपाशा बासु और उनके पतिदेव करन सिंग ग्रोवर एक मैट्रिस लॉंच के इवेंट पर पहुँचे हुए थे स्टनिंग और गॉर्जियस बिपाशा बासु कुछ इस अंदाज में दिखाई दे रही थी वहीं सुपर फिट करन सिंग ग्रोवर दिखाई दे रहे थे सबसे पहले इन दोनों ने मिलकर के मैट्रिस लॉंच किया फिर बाचीत के दौरान खुद को रिलाक्स करने के लिए करन सिंग ग्रोवर क्या करते हैं इसकी बात उन्होंने बताई किया है कि टेखिस न लुग यर वहां हिता स्थर शी करना प्रिल्ष और इंवर क्ष्क्माइ डव्स हैं थे इसक्या है कि बाचर्वसर ते खर यहां थे जो प्रोवथी in the Sge वहीं बिपाशा का क्या था कहना, सुन लीजिये I think you all should go and get some good sleep on spring fit Yeah, definitely जब नीन्द की बात की गई to Karan Singh rover ने बताया की वो कितने देर सोते है I actually make sure that I get six hours of sleep no matter what because it's I don't believe in eight hours of sleep anyway I never have Sometimes it goes up twelve hours when it's a holiday but six hours is something that I make sure that I get I sleep around 11.30 I wake up at 5.30 in the morning Pati की तारीफ करते हुए Bipasha ने बताया की वो जल्दी उठते हैं सुबह सुबह Karan is a very early riser His thing is to he has to like do his yoga, do his sketching, do his riyaz and then he wakes me up Yeah I also wake up early but not so early Well, Bipasha Basu और करन सिंग रोवर इसके पहले अलोन फिल्म में एक साथ दिखाई दिए थे अब देखना ये खास होगा कि ये कपल अकेले या साथ-साथ कफ फिल्मों में नजर आएंगे We'll wait and watch झाल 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 झाल